हलो दोस्तों के सो आप सभी लोग तो आज मैं आपको एफाय रॉयल पास के विक फाय के सारे मिशन डीटेल में एकस्प्लेइन करूंगा और इजी टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके मिशन जल चल्दी कंप्लीट हो जाएंगे उससे पहले दोस्तों में शाउट भी करल जीत सकते हो या फिर अन्रैंक के अंदर बस जितने वक्त आप देख सकते हैं से हमने यह लेवल 3 का हेलमेट पैना हुआ होना चाहिए फिर दोस्तों आपने मिशन के अंदर काउंट हो जाएगा फिर नेक्स्ट मिशन है आरपी पॉइंट के लिए इलाइट यूज ए मिल जाएंगे फिर नेक्स्ट मिशन है इस कार्ड के लिए इलाइट एलिमिनेट 3 प्लेयर्स वाइल प्रोन इन क्लासिक मोड तो दोस्तों हमें तीन प्लेयर्स लेटे हुए मारने हैं आप देख सकते हुए से लेटे हुए दोस्तों आपको एनिमिस को पूरा फिनिश करना ह होगे तो आपको ही मिशन हो जाएगा या फिर आई बटन पर आपको एक वीडियो दे दूंगा वो जरूर चेक आउट करना फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए और यह रिपीटेबल है वीक फाई ओनली स्पेंड हंड्रेड मिनिट्स इन मैचेस जैसे से आप दोस्तो इस तारीक के बाद को यह मिशन कंप्लीट कर पाओगे फिर नेक्स्ट मिशन है 150 आरपी पॉइंट्स के लिए और यह फ्रेंड बुष्टे इसका मतलब यह होता है अगर आप यह मिशन आपके रॉयल पास के दोस्त के जाद करोगे उसने भी किया यह जुका है तो आपकी 0x20 में एड हो जाएगा और आपनी क्यात उस कीज में Eliminate 20 Enemies with Assault Trifle in Irangle in Classic Mode तो दोस्तो हमें 20 Enemies मारने है Assault Trifle सबसे पहले आप देख लो इन्हें Assault Trifle कहते है M416, AKM, Skyrim तो इनसे दोस्तो आपको 20 Enemies मारने है Irangle Map के अंदर तो आप rank के अंदर भी कर सकते हो Irangle में या फिर Unranked Next Mission है 60 RP Points के लिए और यह Friend Bonus है तो इसका मतलब भी होता है अगर आपके Royal Pass के दोस्त के साथ यह Mission करोगे तो आपको Extra RP Points मिलेंगे Complete 5 Matches with Friends in Classic Mode तो वह वही कह रहे हैं आपके दोस्तो इन गेम के दोस्तों के साथ 5 Matches करने है Complete फिर यह Mission भी हो जाएगा फिर Next Mission है 60 RP Points के लिए और यह Team Boost है इसका मतलब अगर आप Squad के अंदर खेलोगे Squad ने किसने भी किया तो अभी आपका हो जाएगा Pick up the Flare Gun in 3 Matches with teammates in Classic Mode तो आप देख सकतो Flare Gun तो टोटल हमें 3 Flare Gun दोस्तों उठाने ही 3 Matches में तो फिर यह Mission हो जाएगा फिर Next है Pick up an AWM one time in Classic Mode तो दोस्तो हमें AWM आप देख सकतो यह उठानी है पर इसके लिए दोस्तो आपको Drop लुटना पड़ेगा तो आप Drop लुटो ड्रॉप में से मिल जाएगी बस एक बार उठालो फिर Next Mission है 60 RP Points के लिए Finish 10 Enemies with M416 in Classic Mode दोस्तो आपकी Favorite Gun M416 इसते टोटल 10 Enemies मारना है Classic Mode में फिर Next है 60 RP Points के लिए Week 5 Only Log Into the Game on a Total of 3 Days दोस्तो हमें बस 3 दिन गेम को Log In करना है Week 5 में फिर Next है Finish 1 Enemies with Kar98k in Classic Mode तो दोस्तो हमें देख सकते हैं Kar98k इससे एक Enemies मारना है फिर Next है Travel More Than 2000 Meter While Operating Any Vehicle in Classic Mode दोस्तो हमें बस दोस्तो वहिकल चला नहीं कौन सी भी चला सकते हो आप क्या करों गाईज? Unrank लगाओ, Irangle लगाओ, वहिकल लो और बस 2000 मिटर चलाओ फिर ये भी Mission हो जाएगा और Last Mission है Visit the Social Lobby of 3 Different Friends दोस्तो हमें तीन दोस्तो की Lobby को Visit करना है तो सबसे Easy दोस्तो आप क्या करों आपका जो भी Friend होगा आप उसके पर क्लिक करों फिर उसके Lobby पे जाओ जैसे आप जाओगी एक हैड होगा फिर से केंड वाल पे जाओ बस आपको इसे भी रिजिट करना है तो दोस्तो आपका Emission हो जाएगा आप देख सकते हो एक काउंट भी हो गए तो गाईज यह थे वीक 5 के Emission तो इनके लिए एक वीडियो को लाइक कर दे मिलता हूँ मैं आपको वीक 6 के Emission के वीडियो के साथ तिल देन से भी बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग